नमस्कार, स्वागत है आपका खबरों का पंचनामा में। मैं हूं आपके साथ वक्ता। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पर चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar ji. Doctor साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। Supreme Court पहुंचा पेगासस जासूसी का विवाद, दायर की गई नई याचिका, भारत इजराइल रक्षा सौदे की जांच करने की उठाई गई मांग। Rahul Gandhi के हिंदुत्ववादी बयान पर बवाल, कहा हिंदुत्ववादी ने गांधी को मारी थी गोली, BJP का पलटवार, हिंदुत्व विरोधी मंत्र करेगा कांग्रेस को छूमंतर। नई शराब पॉलिसी पर घिरी उद्धव सरकार, Sanjay Raut बोले वाइन शराब नहीं होती, BJP का आरोप Sanjay Raut की wine company में है partnership. Akhilesh Yadav ने स्वीकारा amit shah का चैलेंज, बोले जगह और समय बताएं हम जवाब देने के लिए तैयार। बुरी तरह कंगाल हुआ Pakistan, चीन के सामने झोली फैलाने जा रहे Imran Khan, मांगेंगे तीन अरब डॉलर का लोन। सबसे पहले बात पेगासस जासूसी कांड पर। पेगासस जासूसी मामले को लेकर Supreme Court में एक नई याचिका दायर की गई है, जिसमें कोर्ट से अमेरिकी समाचार पत्र न्यूयॉर्क टाइम्स की खबर का संज्ञान लेते हुए 2017 में हुए भारत इजराइल रक्षा सौदे की जांच का आदेश देने का अनुरोध किया गया है, क्योंकि न्यूयॉर्क टाइम्स की खबर में दावा किया गया है कि भारत ने इजराइल के साथ 2017 में दो अरब अमेरिकी डॉलर के रक्षा सौदे के तहत Pegasus spyware खरीदा था। वहीं विपक्ष ने भी इस मामले पर बखेड़ा खड़ा कर दिया है और सरकार पर कई अवैध जासूसी में शामिल रहने का आरोप लगाया और इसे देशद्रोह करार दिया है। डॉक्टर साहब, पेगासस जासूसी का मामला Supreme Court पहुंच चुका है, फिर भी विपक्ष को इतनी मिर्ची क्यों लग रही है, इतनी तिलमिलाहट किस वजह से है?
देखिए, जो मूर्ख लोग होते हैं उनको जाकर के कहेंगे आप कि आपका कान कौवा लेके उड़ गया, तो वो अपने कान को नहीं देखेंगे, कौवा के पीछे भागने लग जाएंगे अपने कान को ढूंढने। वही हो रहा है। एक आर्टिकल, और वो भी एक सुपारी मीडिया जो हिंदुस्तान के खिलाफ जहर उगलने में सबसे अव्वल, एक ऐसा जिसको कह सकते हैं कि अमेरिका में माने हंसी का पात्र है ये न्यूयॉर्क टाइम्स, लेकिन यहाँ का जो लेफ्ट लिबरल कबाल है, ये जो दिल्ली लुटेन में बैठे हुए दलाल पत्रकारों का जो पूरा गिरोह है, ये उसे बाइबल और कुरान मानता है कि जो कुछ लिखा हुआ है वो बिल्कुल सत्य है। अब भाई इतने सारे बड़े बड़े योद्धा यहां बैठे हुए हैं, भाई पेगासस के मसले में आज तक तुम्हारे पास एक कागज तक नहीं निकला, कुछ नहीं इंफॉर्मेशन तुम्हारे पास है। कभी फ्रांस में कहीं कोई छोटे से वेबसाइट में कोई खबर आती है, Rahul Gandhi कूद पड़ते हैं। कहीं फ्रांस में किसी अखबार में कोने में कहीं कोई खबर छप जाती है, बस Rahul Gandhi नाचने लगते हैं। अब न्यूयॉर्क टाइम्स में एक आर्टिकल है जिसमें पेगासस ने हिंदुस्तान में आया है या सरकार ने खरीदा है, इसका कोई सबूत नहीं है। सिर्फ उसने लिख दिया कि दो बिलियन डॉलर की जो डील हुई थी उसमें ये सेंटर पीस था। वो डील किस लिए हुई थी? वो सरफेस टू एयर मिसाइल का वो डील था। अब पता नहीं इन लोगों को क्या दिक्कत हो जाती है, कोई भी, अब इस बात को समझिए, बहुत सीरियस बात मैं बोलने जा रहा हूं कि जब भी हिंदुस्तान में कोई आर्म्स डील प्रधानमंत्री मोदी या मोदी सरकार करती है, Rahul Gandhi के पेट में दर्द शुरू हो जाता है। क्यों? क्योंकि ये जो कांग्रेस पार्टी ने 70 साल तक जिस देश में जो डिफेंस घोटाले किए हैं, ये ऐसी पार्टी है, इन लोगों ने ऐसी सरकार चलाई है कि अगर सैनिकों के लिए सॉक्स भी खरीदे जाते हैं, जूते भी खरीदे जाते खरीदे जाते थे, तो ये लोग उसमें दलाली खाते थे। और इसलिए कभी टेट्रा ट्रक का मसला, तो कभी राफेल का मसला, तो कभी इस डील का मसला। कहां चले गए? Supreme court. अरे फॉर गॉड सेक एक आर्टिकल छपा है ऑलरेडी, ये मसला supreme court के अंदर में है, लोग उसके ऊपर जांच चल रही है, पूछताछ हो रही है, लेकिन न्यूयॉर्क टाइम्स में एक आर्टिकल छप गया तो आप सीधे पहुंच गए किस चीज के लिए? पेगासस है या नहीं है उसके लिए नहीं, ये जो अर्जी दी गई है कि वो डिफेंस डील। अब समझिए बात को, अब मसला ये नहीं रहा, supreme court में कहा जा रहा है कि वो जो डील हुआ है उसके ऊपर तहकीकात हो। क्यों हो? क्यों हो? आपके पास कोई सबूत है? कल कोई और Rahul Gandhi को लेकर के बोले भाई जांच बिठाओ, वो थाईलैंड में छुट्टी में जो जाता है मेडिटेशन करने के लिए, इस दौरान वो पाकिस्तानी सैनिक और पाकिस्तानी मिलिट्री ऑफिसर्स और चाइनीज मिलिट्री ऑफिसर्स के साथ बैठ करके वो देश के खिलाफ षड्यंत्र रचता है, इसकी जांच हो। भाई कोई आदमी ये डिमांड करेगा, उसके पास कोई पुख्ता सबूत तो होने चाहिए, कुछ फोटोग्राफ्स होने चाहिए, कोई कोई आधार तो होना चाहिए।
और ये जब भी विदेश में कोई आर्टिकल, कहीं पैम्पलेट, कहीं कुछ छपता है, ये लोग चालू हो जाते हैं। लेकिन इस बार इनका चेहरा बिल्कुल एक्सपोज हो गया है, क्योंकि ये पेगासस का मसला supreme court लेकर के नहीं गए, ये defense deal के ऊपर फिर से सवाल खड़े कर रहे हैं।
जी डॉक्टर साहब, अगली खबर हिंदुत्ववाद पर छिड़ी जंग पर। कांग्रेस नेता अध्यक्ष Rahul Gandhi की ओर से हिंदुत्व पर दिए गए ताजा बयान को लेकर सियासी बवाल मच गया है। कांग्रेस नेता Rahul Gandhi ने Mahatma Gandhi की जयंती पर उन्हें श्रद्धांजलि देते हुए हिंदुत्ववादियों पर निशाना साधा। Rahul Gandhi ने ट्वीट करके कहा है कि एक हिंदुत्ववादी ने गांधी जी को गोली मारी थी, सब हिंदुत्ववादियों को लगता है कि गांधी जी नहीं रहे, जहां सत्य है वहां आज भी बापू जिंदा हैं। वहीं अब Rahul Gandhi के इस ट्वीट पर केंद्रीय मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी ने कहा कि कांग्रेस का यही हिंदुत्व विरोधी मंत्र कांग्रेस को छूमंतर करेगा। हिंदुत्व इस देश की आत्मा और संस्कृति है। डॉक्टर साहब, Rahul Gandhi हिंदुत्व का राग अलाप कर आखिर साबित क्या करना चाहते हैं?
देखिए, Rahul Gandhi पार्टी की जो अपनी इंटरनल मीटिंग होती है उसमें ये कहते हैं कि कांग्रेस पार्टी तो मुसलमानों की पार्टी है। दादाजी भी प्रयागराज में वहाँ कब्रिस्तान में हैं, लेकिन हिंदुत्ववादियों को ये गाली जरूर देते हैं। दो तीन सवाल, Rahul Gandhi अगर अपने वादे के पक्के हैं तो इमीडिएटली महाराष्ट्र की सरकार से अपना गठबंधन तोड़ लेना चाहिए अघाड़ी में।
जी। हम्म।
एक तरफ से आप हिंदूवादियों को गाली भी दें, हिंदुओं को गाली भी दें, हिंदुत्व को गाली भी दें, और दूसरी तरफ शिवसेना के साथ सरकार में बैठ के सत्ता का रस भी चूसें, है ना?
जी।
तो ये तो दोनों चलेगा नहीं। आज Mahatma Gandhi की बरसी थी,
हम्म।
कम से कम आज तो कुछ अच्छा बोल लिए होते। अब यह हत्या की ही बात हो गई है तो यह भी समझ लेना चाहिए कि नाथूराम गोडसे ने तो गांधी के शरीर को खत्म किया।
जी। जी।
कांग्रेस पार्टी, नेहरू, इंदिरा गांधी, मनमोहन सिंह, इन लोगों ने तो Mahatma Gandhi की आत्मा को मारा है। भाई नेहरू ने Mahatma Gandhi के बताए कौन सी पॉलिसी को अप्लाई किया?
हम्म।
कांग्रेस पार्टी ने आज तक Mahatma Gandhi के किस नीति को, और I am dead sure Rahul Gandhi ने Mahatma Gandhi की लिखी हुई एक किताब को इसने पढ़ा तक नहीं होगा।
जी।
वैसे पढ़ने लिखने में कमजोर आदमी है ये। और ये कौन सी सेवा तुमने की कि पूरी तरीके से लिबरलाइजेशन 1991 में कांग्रेस पार्टी लेकर के आ जाती है और उसके बाद आप विचारधारा की बात करेंगे।
विचारधारा शून्य, माने मूर्खतापूर्ण राजनीति का Rahul Gandhi एपिटोम बनता चला जा रहा है।
जी।
कम से कम आज के दिन घृणा जो है उससे दूर रहना चाहिए था। इतना विष भरा हुआ है इस विपक्ष के लोगों में कि उनको समझ भी नहीं आता है कि कौन सी बात के लिए कौन सा सबसे उपयुक्त अवसर होता है।
जी डॉक्टर साहब, अब बात शराब पर शुरू हुए एक नए बखेड़े पर। उद्धव सरकार ने सुपरमार्केट और वॉक इन स्टोर पर वाइन की बिक्री को हरी झंडी दे दी है, जिसका BJP ने विरोध किया है। इन सबके बीच शिवसेना नेता Sanjay Raut ने तर्क दिया है कि वाइन का मतलब शराब नहीं होता, जिसके बाद BJP नेता किरीट सोमैया ने शिवसेना सांसद Sanjay Raut पर गंभीर आरोप लगाया है। किरीट सोमैया ने कहा कि महाराष्ट्र के बड़े उद्योगपति अशोक गर्ग की मैकपी ग्लोबल लिमिटेड नाम की वाइन कंपनी में Sanjay Raut की partnership है। उनका इस वाइन व्यवसाय में बड़ा इन्वेस्टमेंट है। Sanjay Raut की दोनों बेटियां और पत्नी कंपनी में डायरेक्टर के पद पर हैं। इस कंपनी का पब, क्लब्स, होटल और वाइन डिस्ट्रीब्यूशन का व्यवसाय है। वाइन व्यवसाय में बड़ा इन्वेस्टमेंट होने की वजह से ही Sanjay Raut मॉल्स और किरानों की दुकानों में वाइन बिक्री के फैसले का समर्थन कर रहे हैं। डॉक्टर साहब, क्या उद्धव सरकार के इस फैसले से Sanjay Raut की वाइन कंपनी को फायदा होगा?
देखिए, ये बेकार की बातें हैं। इंटरेस्टिंग बात इसमें क्या है, वाइन शराब नहीं होती। ये बड़ा बहुत ही कचोटेगा Sanjay Raut जी को। कभी हमारी भी मुलाकात हुई तो मैं ज़रूर पूछूंगा कि भाई वाइन और शराब में फ़र्क बताने के लिए। रही बात पॉलिसी की, तो शिवसेना की सरकार है और खास करके आदित्य ठाकरे, वो उस शिवसेना के साथ जिस तरह की नीतियां, जिस तरह का एक आइडिया, जिस तरह का एक इमेज जो बना हुआ है, उससे शिवसेना को निकालना चाहते हैं। और वाइन, पब, बार्स, उसको पहले आप देखिए कोरोना काल में भी स्कूल बंद था, लेकिन इस अघाड़ी सरकार ने बार और रेस्टोरेंट को जो है वो इन्होंने खो, खोल दिया था कि भाई चलो भाई ठीक है।
खोल कर
खैर ये अलग कहानी है। लेकिन अगर किरीट सोमैया ये कह रहे हैं कि ये नीति सिर्फ इसलिए बनाई गई है कि Sanjay Raut की कंपनी या उनकी partnership है, ये थोड़ा सा ओवरबोर्ड है। हर चीज़ में राजनीति में इतना पर्सनल नहीं होना चाहिए। भाई ये नीति अगर बन रही है, भाई कोई भी आदमी है, Sanjay Raut ही है या कोई भी हो, एक्स वाई जेड, हर व्यक्ति के बाल बच्चे कोई ना कोई तो काम करेंगे, कहीं ना कहीं कुछ तो व्यवसाय करेंगे। कोई नेता भी है, उसका कोई सब्सिडरी बिजनेस भी है, तो उसके लिए आप पूरी तरीके से उसको इसलिए जिम्मेदार बता देंगे कि भाई इसलिए ये पास किया जा रहा है, तो क्या सिर्फ एक ही कंपनी है Sanjay Raut की ही? ऐसी बात तो है नहीं, कई सारी कंपनियां होंगी। खैर, चूंकि राजनीति इस स्तर पे पहुंच गई है कि हर कोई नेताओं से दुश्मनी होती है, राजनीतिक द्वेष होता है, पॉलिटिकल कंपटीशन है, तो आजकल लोग घर परिवार के ऊपर सवाल जवाब करना शुरू कर देते हैं और यही इसका नतीजा हो रहा है। अब आप कभी Amit shah के बेटे को तो कभी किसी और को, कभी किसी और को आप छेड़ोगे तो आपके ऊपर भी इस तरह के सवाल उठाए जाएंगे। ये अच्छा ट्रेंड नहीं है राजनीति के लिए। अगर किरीट सोमैया साहब के पास ये दस्तावेज, इस तरह के कोई सबूत है कि ये जो नीति आई है इससे सिर्फ और सिर्फ Sanjay Raut के बेटे वाली कंपनी को फायदा होगा, तब तो बात में दम होगी। अगर ये कोई जनरल कानून बन रहा है, कोई जनरल रिलीफ अगर दिया जा रहा है या कोई और काम हो रहा है जिसमें सब लोगों की हिस्सेदारी होगी, तो ये इस तरह से परिवार को घसीटना वो ठीक नहीं है। जो काम नवाब मलिक ने किया वो भी गलत था, जो काम किरीट सोमैया कर रहे हैं ये भी गलत है।
जी डॉक्टर साहब, अगली खबर यूपी की सियासत पर। गृह मंत्री Amit shah के बयान पर सपा प्रमुख Akhilesh Yadav ने पलटवार किया है। उन्होंने Amit shah का चैलेंज स्वीकार करते हुए ऐलान किया है कि वो हर चैलेंज के लिए तैयार हैं, वो जगह और समय बताएं। दरअसल कानून व्यवस्था के मुद्दे पर सपा को घेरते हुए Amit shah ने Akhilesh Yadav को अपने समय के आंकड़े पेश करने की चुनौती दी थी, जिसके बाद Akhilesh Yadav ने कहा कि हम हर चैलेंज के लिए अभी तैयार हैं, सच को तैयारी की जरूरत नहीं पड़ती, वो जगह बताएं और समय बताएं। डॉक्टर साहब, Akhilesh Yadav Amit shah के चैलेंज को स्वीकार करके उनकी चुनौती पर कह रहे हैं कि वो सारे आंकड़े पेश करने के लिए तैयार हैं।
भाई चुनौती तो कहीं और है। अपर्णा भाभी जो है वो ताल ठोक रही हैं, बोल रही हैं कि भैया अखिलेश भैया के खिलाफ मैं लड़ूंगी करहल से। तो चुनौती तो वहां है, जवाब तो उधर देना होगा। Akhilesh Yadav पिछले एक डेढ़ सप्ताह से अपने बुने हुए स्ट्रेटजी के अंदर ही उलझते चले जा रहे हैं। जाट वोटों में नाराजगी हो रही है, अपने तो खत्म हो ही रहे हैं, जयंत को भी पूरी तरह से ले डूब रहे हैं। ऊपर से कोई भी लिस्ट आती है चारों तरफ से हमला होने लग जाता है। और अब जो लेटेस्ट चुनौती जिसकी बात आज सुर्खियों में चल रही है कि जहां Akhilesh Yadav मैनपुरी के करहल से चुनाव लड़ने वाले हैं, अपर्णा यादव वहां से चुनाव लड़ सकती हैं। और अपर्णा यादव ने कहा है कि वो हनुमान की तरह लड़ेंगी और श्री राम की तरह जीतेंगी, और उनके इस फैसले में कि समाजवादी पार्टी छोड़ के वो बीजेपी में आई हैं, इसमें, इस फैसले में मुलायम सिंह यादव का आशीर्वाद है। और उन्होंने ये भी कहा कि ये पूरी दुनिया जानती है कि प्रधानमंत्री मोदी को 2019 के चुनाव से पहले मुलायम सिंह जी ने ही ये आशीर्वाद दिया था कि आप फिर से प्रधानमंत्री बन के आए। तो वो तो पॉलिटिशियन की तरह बातें कर रही हैं अपर्णा यादव, एक मंझे हुए पॉलिटिशियन की तरह। और अगर करहल में अपर्णा यादव को भारतीय जनता पार्टी अपना उम्मीदवार बना देती है, अखिलेश यादव के लिए बहुत मुश्किलों भरा रास्ता हो जाएगा ये चुनाव।
जी डॉक्टर साहब, आखिरी खबर Pakistan की कंगाली पर। Pakistan के प्रधानमंत्री Imran Khan की अगले सप्ताह होने जा रही चीन यात्रा को लेकर बड़ा खुलासा हुआ है। Imran Khan शीतकालीन ओलंपिक के बहाने अब चीन के सामने एक बार फिर से झोली फैलाने जा रहे हैं। Imran Khan चाहते हैं कि चीन तीन अरब डॉलर की मदद दे ताकि कंगाली की हालत से गुजर रहे Pakistan के कम होते विदेशी मुद्रा भंडार को स्थिर किया जा सके। यही नहीं, Imran Khan चीन को सीपीईसी पर मनाने का प्रयास करेंगे, जिसमें हो रही देरी पर ड्रैगन भड़का हुआ है। डॉक्टर साहब, Imran Khan कर्ज ले लेकर क्या पूरी तरह Pakistan को डुबो देंगे?
देखिए, Pakistan का हाल हो गया वैसा ही। आपको ऐसे दोस्त मिले होंगे, बहुत सारे लोग इस तरह के मिलते हैं कि जो फ्रॉड किस्म के होते हैं, सारे लोगों से कर्जा लेते रहते हैं और जब कर्जा चुकाने का वक्त आता तो फिर किसी और से कर्जा लेकर के उसको वापस कर दिया, फिर उससे दूसरे से लिया, फिर तीसरे को दिया।
हम्म। जी।
यही धंधा में ही Imran Khan लगा हुआ है। कहाँ ये केजरीवाल की तरह लंबी लंबी बातें डिंगी हाँकता था कि मैं उस दिन सुसाइड कर लूंगा अगर मुझे किसी के सामने जाकर के हाथ फैलाना पड़े, मैं उसी दिन रिजाइन कर दूंगा अगर Pakistan के लिए हमें दर्द दर दर की ठोकरें खा करके हमको भिखारी की तरह कटोरा फैलाना होगा।
हम्म। हम्म।
अभी ये 3 बिलियन डॉलर किस लिए चाहिए ये भी समझ लीजिए, कोई उससे कुछ काम नहीं होने वाला।
हम्म।
अभी 3 बिलियन डॉलर की डिमांड की थी सऊदी अरब से,
जी।
यूएई से, तो वहां से जो पैसा भी आया भी, उनको कहा गया कि भाई पैसे तो हम दे रहे हैं तुमको, लेकिन तुम खर्च नहीं कर सकते और 90 दिन में वापस भी करोगे, सूद भी लगेगा।
हम्म।
और तो और अगर इस दौरान कहीं किसी के साथ जो तुमने और भी दो जगह से जो कर्ज ले रखे हैं, कहीं मुझे ये पता चला कि भाई तुमने डिफॉल्ट कर दिया है, मैं ये पैसे ले लूंगा और अगर ये पैसे अगर तुम्हारे पास नहीं होंगे तो Pakistan की जितनी भी एम्बेसी हैं, चाहे वो लंदन में हो चाहे वो न्यूयॉर्क में हो, उसको फिर सीधे सीधी जो मेरे चॉइस में आएगा मैं उसे ले लूंगा। ये करार करके आया है Imran Khan.
जी।
अब समय पूरा होते चला जा रहा है, हर दिन जो इनका फॉरेन रिजर्व जो है वो घटता चला जा रहा है।
हम्म।
इनको चाहिए पूरी तरह से इकोनॉमी को स्टेबलाइज करना, रिवाइव नहीं, डेट ट्रैप से बचने के लिए 11 बिलियन के आसपास की जरूरत है इनको।
जी। हम्म।
आईएमएफ कह रहा है मैं 6 दे दूंगा, लेकिन तुम्हारे पास तो फॉरेन रिजर्व में कुछ तो दिखना चाहिए।
जी।
तो फॉरेन रिजर्व दिख नहीं रहा, तो फॉरेन रिजर्व में कुछ दिखाना है, उसके बाद ये जाकर के आईएमएफ से या किसी और जगह से वो पैसे उठाएगा, वो मसला है। और चीन, चीन तो पैसा दे देता है। अभी सुनने में आया कि भाई 26 मिलियन डॉलर जो है वो सूद पे लिया है वो चीन। मतलब ये कि Pakistan की स्थिति इस जगह तक पहुंच गई है कि आप हिंदुस्तान से बराबरी करने के चक्कर में, हिंदुस्तान के साथ आर्म रेस करने के चक्कर में, अभी सुना है कि भाई चीन से बहुत सारे कुछ हथियार जो है वो आए हैं, मैंने खाने को अनाज नहीं, सैलरी देने के लिए पैसे नहीं, हथियार खरीदने के लिए, हिंदुस्तान से लड़ने के लिए इनके पास सारी चीजें हैं।
जी।
ये देश अपनी बर्बादी की ओर चल नहीं, दौड़ रहा है।
जी डॉक्टर साहब, इतनी बेहतरीन जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए इतना ही। देश विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए Capital TV. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और Capital TV को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।